गुड मॉर्निंग जी, कैसे हैं? बड़े दिन से मैंने कोई वीडियो शूट नहीं किया था। आप सब लोग पूछ रहे थे कि कहाँ चले गए, कहाँ चले गए। कहीं नहीं गई हूँ, मैं यहीं हूँ। मुझे लगा नहीं, मतलब मैं चाहती थी कि वीडियो शूट करूँ, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला, <laughs> इसलिए वीडियो शूट होने से रह गए। But anyway I am back. Workload थोड़ा सा हम लोगों ने किया है मैनेज उसको। अच्छा, मेरा फेस जो है वो मैंने अभी वॉश किया है, कुछ नहीं लगाया है, not even moisturiser, कुछ भी नहीं है, क्योंकि मुझे home remedy बनानी थी तो मुझे लगा कि चलो मुझे फ़ायदा ही मिल जाए उस चीज़ का। <laughs> और ये देखो, ये pimple आ गया है मेरे चेहरे पे, तो pimple की home remedy लगानी थी, तो चलो मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ। सबसे पहले ना हम छोटी-छोटी चीज़ें जान लेते हैं कि pimples के लिए अच्छा क्या होता है। ये मैं पी रही हूँ ग्रीन टी, क्यों? क्योंकि घर पे रह के मेरा वेट बढ़ गया है। <laughs> हम्म, कमेंट करके बताओ कि कौन-कौन ग्रीन टी पीता है सुबह-सुबह। हम्म, अच्छा, जब हमारे चेहरे पे pimples आते हैं ना, तो आज का वीडियो जो है ना उसमें हम देखेंगे कि चेहरे के जो pimples आते हैं उसको किस तरह से ठीक किया जाता है। आपको पता है कि मैं घर की चीज़ों से ही आपको सारी चीज़ें बताती हूँ, लेकिन आपने भी थोड़ा सा ना अपनी बॉडी का ध्यान रखना है, बॉडी को डिटॉक्स समय-समय पे करना है। स्किन कैसी भी हो, अगर ज़्यादा ड्राई है तो वो भी आपके पेट की परेशानी की वजह से मोस्टली कारण वही होता है। और अगर मतलब मान लो pimples बहुत हैं, ऑयली बहुत है स्किन, बाल बहुत ही रफ हो गए हैं, फ्रिजी हो गए हैं, तब भी वो रीज़न वही है कि भाई हमारा शरीर स्वस्थ नहीं है। हेल्दी शरीर में सारी चीज़ें एकदम अच्छी होती हैं, कोई परेशानी नहीं होती है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं एक अच्छी सी home remedy. सबसे पहले जब भी pimples वगैरह कुछ आते हैं ना, तो ग्रीन टी बहुत अच्छी होती है। आप ग्रीन टी पियो, उससे आपकी बॉडी का एक्सेस ऑयल जो होता है वो आ, निकालती है ग्रीन टी। और दूसरा, मॉइस्चर को लॉक करके रखती है। जितने मॉइस्चर की आवश्यकता हमारे शरीर को होती है ना, हमारी त्वचा को होती है, उतना वो लॉक करके रखती है। एक्स्ट्रा है तो निकाल देती है, कम है तो अंदर से खींच लेती है। तो मैंने क्या किया है, मैंने ये कटोरी ले ली है। अच्छा, आपने चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन-कौन सी चीज़ें मैं मिक्स कर रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं मिक्स करूँगी क्योंकि ज़्यादा चीज़ें जुगाड़ना बहुत मुश्किल होता है। आज मैं इंट्रोड्यूस करूँगी दो प्रोडक्ट, मेरे दो नए प्रोडक्ट लिए हैं मैंने। ये मैंने मेरे केमिस्ट की शॉप से लिए हैं। अब ऐसा बोलने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है कि यार मैं कुछ प्रोडक्ट का रिव्यू कर रही हूँ, लेकिन मैं अलग से वीडियो बनाऊँगी किस तरह से आपने इस्तेमाल करना है। ये है कुकुम्बर जेल और ये है aloe vera gel. Aloe vera gel सबको पता है, मोस्टली सब लोग यूज़ करते हैं, ठीक है।
तो आज मैं अभी बनाने वाली हूँ इसके बाद एक वो भी वीडियो कि किस तरह से आप यूज़ करेंगे अपने day care routine, day skin care routine में किस तरह से आप इसको ऐड कर सकते हैं, किस तरह से मुझे फ़ायदा मिला है ताकि आप भी उसका लाभ उठा सकें, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, कटोरी में हम लेंगे, अभी किसी ने बोला था कि यार टेबल पे बना के दिखाओ। टेबल पे सारी होम रेमेडीज़ मैं बनाती हूँ अपने कुदरत केयर चैनल के लिए, तो आप वहाँ देखें, वहाँ सारी होम रेमेडी है। ये चैनल का पैटर्न थोड़ा मुझे चेंज करना था इसलिए मैंने ये किया। अच्छा, ये है नीम पाउडर। नीम पाउडर आप घर का बना हुआ भी ले सकते हैं, यानी नीम की पत्तियाँ जो होती हैं आप उसको सुखा लीजिए अच्छे से और पीस लीजिए, बहुत तेज़ होता है। ये मार्केट का है तो मैंने आधा चम्मच लिया है, लेकिन अगर आपके पास घर का है तब आप इसका वन फोर्थ स्पून ही लेना है आपने, उससे ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि उससे ज़्यादा की आवश्यकता भी नहीं है। दूसरी चीज़ मैं इसमें मिलाऊंगी शहद। शहद की जगह पे नई बॉटल है ना, टक टक की आवाज़ आ रही है, <laughs> रुको एक मिनट, इसको खोल ही लेती हूँ, नहीं तो आप बोलेंगे कि अरे कितनी आवाज़ आ रही थी वीडियो में। ये जब कांच की कटोरी को हम स्पून से ऐसे मिक्स करते हैं ना कोई चीज़, तो बहुत कट कट की आवाज़ आती है। बहुत लोग बोलते हैं कि हम अपने हेडफोन वगैरह लगा के सुनते हैं तो कान में टक हो जाती है एकदम से। तो मैं क्या करूँगी, एक चम्मच ये वाला देखो, एक चम्मच भर के मैं इसमें शहद डालूंगी, लेकिन आप शहद की मात्रा अपने हिसाब से तय करें, क्योंकि अगर आपकी स्किन ज़्यादा ऑयली है तब आप ये मात्रा कम कर सकते हैं, और अगर आपकी स्किन ज़्यादा ड्राई है तब आप ये मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। इसको निकालना पड़ेगा, ये देखो ये कैसा हो गया है, <laughs> हाथ ही कटेगा, रुको बाद में करती हूँ। हाँ चलो ठीक है, अब इसको थोड़ा सा हल्के से मिक्स कर लेते हैं ताकि कट की आवाज़ ना आए, नहीं तो फिर अच्छा नहीं होगा। <laughs> इस तरह से। अच्छा, अभी अगली चीज़ हम मैं इसमें मिलाऊंगी एलोवेरा जेल। आप एलोवेरा जेल या कुकुम्बर जेल दोनों में से कुछ भी मिला सकते हैं। अगर आपके पास जेल नहीं है इसका मार्केट का, तो आप घर का एलोवेरा जेल और घर का मतलब कुकुम कुकुम कुक <laughs> क्या हो गया सुबह सुबह मेरी टंग ऐसे हो रही है। अच्छा, कुकुम्बर का ना और एलोवेरा का दोनों का ही देखो, अगर घर का आपने मिक्स करना है तब आपने क्या करना है, बहुत आसान सा तरीका है इसका कि आपने उसको पेस्ट बना लेना है दोनों चीज़ों का। हाँ, पीस के मिक्सी में पेस्ट बना लो और फिर उसको लगा लो। ये देखो ये हो गया है, मैं ज़्यादा नहीं मिक्स कर रही हूँ, नहीं तो टक टक की आवाज़ से ना आपने परेशान ही हो जाना है। तो चलो अभी हम लगाएंगे। अच्छा, मैं इसका लगाऊंगी पतला पतला ये लेयर, आप चाहें तो आप मोटी लेयर भी लगा सकते हैं। और जब आपने लगाना है ना तब आपने कोशिश करनी है कि रब करते करते लगाना है ताकि अच्छे से ना वो जाए आपकी स्किन के अंदर, फ़ायदा दे आपको। हाँ, इस तरह से। आपके कोई प्रश्न है तो प्लीज़ आप comments section में पूछिए।
अभी मैं बहुत जल्द वीडियो लेके आने वाली, मैं कब से बोल ही रही हूँ आपको। मेरे, मैं सोच रही हूँ यार मेरे डार्क सर्कल थोड़े और अच्छे हो जाए तब मैं बताऊँ, क्योंकि पहले से तो बहुत अच्छा फ़र्क पड़ा है इनको, थोड़ा सा और पड़ जाए। यहाँ देखो ये यहाँ pimples हो गए हैं, और pimples में भी पता है रात को सोए सोए जब खुजली हुई तो मैंने नाखून से छील ही दिया उसको, पता है मुझे पता ही ध्यान ही नहीं रहा मुझे। तो चलो अभी इस तरह से हमने लगा लेना है। मेरी स्किन ड्राई है तो मैं नीम पाउडर बहुत ज़्यादा मतलब मोटी लेयर नहीं लगा रही हूँ, पतली पतली लगाऊंगी, लेकिन इसमें शहद भी है तो शहद तो मॉइस्चर ही देता है स्किन को, तो वो अच्छा होता है। तो ये देखिए इस तरह से अभी लगा लिया है हमने सारा। अच्छा अभी क्या करना है, अभी 15 से 20 मिनट आप इसको ऐसे ही रहने दें और उसके बाद फिर आपने स्किन को वॉश कर लेना है, चेहरे को, और उसके बाद कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम जो भी आपको लगता है कि ठीक है अच्छी है आपके लिए, वो आप लगाएं। ये गर्दन का ये वाला पार्ट भी लगा लें। मैं अभी ऑफिस में हूँ तो मैं नहीं लगा रही हूँ पूरे, मुझे pimples पे लगाना था एक्चुअली, पर ठीक है ठीक है। अभी इसके बाद आपने क्या करना है, आप अपना खूब सारा ध्यान रखिए क्योंकि ये 15 से 20 मिनट लगा रहने दीजिए और उसके बाद वॉश करें। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा ऐसे टेंशन वाला मामला है तो यहाँ से ऐसे करके थोड़ा सा पैच टेस्ट कर ले, 5-10 मिनट में समझ में आता है कि स्किन को सूट करेगा कि नहीं करेगा, ठीक है। अब मैं इसको वॉश कर दूँगी और आपने भी ऐसे ही वॉश करना है और खूब सारा रखना है अपना ध्यान, और इसी तरह से अपना प्यार देते रहिए। वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से कर लो, मैंने शुरू में नहीं बोला है, अभी बोल रही हूँ। चलिए फिर बाय।